अब नहीं कहलाएँगे झोला छाप। हेलो दोस्तों, मैं doctor pharmacist CN GAJBHIYE स्वागत करता हूँ मेरे चैनल CN GAJBHIYE में। आज हम बात करेंगे दोस्तों जो जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा कि कोरोना महामारी से लगभग तीन साल पहले और लगातार दो साल तक कोरोना काल देश में कोरोना से आहत हुए, मतलब सभी जो थे देश में कोरोना से आहत हुए थे। उस समय डॉक्टर्स की कमी होने के कारण और लोगों का डर बड़े डॉक्टर और बड़े हॉस्पिटल में बड़े हॉस्पिटल के प्रति नेगेटिव ही था। उस समय जो गांव के डॉक्टर थे, मतलब कि जिनके पास ना कोई डिग्री थी और ना कोई डिप्लोमा था, सिर्फ एक्सपीरियंस और प्रैक्टिस के दम पर उन्होंने काफ़ी हद तक गांव के मरीज थे उनका ट्रीटमेंट किया और जंग भी जीती। उसी को देखते हुए मध्य प्रदेश की सरकार ने डिसाइड किया कि क्यों ना उनके लिए एक वैलिड डिप्लोमा कोर्स निकाला जाए। ठीक है दोस्तों, जिससे कि वो अपनी फर्स्ट एड ट्रीटमेंट और अच्छी तरह से कर सके। ठीक है दोस्तों, इसी को देखते हुए मध्य प्रदेश की सरकार के द्वारा फर्स्ट एड डिप्लोमा और yoga and natural treatment diploma course, natural pharma diploma course, diploma in basic health care, diploma in electro homeopathy, PG diploma in basic health, ये कोर्स निकाले। इन सभी कोर्स को मध्य प्रदेश के भोपाल में जो अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी विश्वविद्यालय है वह इन कोर्स को करा रहा है। ठीक है दोस्तों, इस कोर्स को करने के लिए समस्त प्रक्रिया, आवेदन, प्रवेश शुल्क आदि MP ऑनलाइन के माध्यम से किया जाता है। ठीक है दोस्तों, अटल बिहारी हिंदी विश्वविद्यालय भोपाल द्वारा प्राथमिक चिकित्सा के साथ साथ अन्य कोर्स करने के बाद लोगों को कौशल योजना के अंतर्गत शिक्षित व लाभान्वित कर आत्मनिर्भर बनाना इनका उद्देश्य है। आए दिन देश में दुर्घटना, बीमारी, महामारी व अन्य आपदाओं का प्रकोप बना रहता है, इसीलिए प्राथमिक उपचार प्रत्येक व्यक्ति की आवश्यकता है। ठीक है दोस्तों, अतः प्राथमिक चिकित्सा व शिक्षा का प्रचार प्रसार होना अति आवश्यक है। आत्मनिर्भर भारत हेतु और ये कोर्स करने हेतु पात्र व्यक्ति जैसे नीम हकीम, अप्रशिक्षित जिन्हें झोलाछाप डॉक्टर कहा जाता है, ANM, GNM एवं मेडिकल स्टोर, प्राइवेट अस्पताल, नर्सिंग होम व समस्त स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित व्यक्ति एवं वे सभी छात्र जो बारहवीं उत्तीर्ण है, प्राथमिक चिकित्सा डिप्लोमा करने हेतु पात्र है। ठीक है दोस्तों, इसमें एज का कोई इशू नहीं है, सभी इस कोर्स को कर सकते हैं।
सभी कोर्स के आवेदन फॉर्म मध्य प्रदेश शासन portal W W dot M P online dot government dot in के माध्यम से स्वीकार किए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये क्या होता है, ये मध्य प्रदेश जो है MP ऑनलाइन पोर्टल, उसमें ये आवेदन फॉर्म ऑनलाइन भरे जाते हैं। इन कोर्स को करने के बाद उत्तीर्ण अभ्यर्थी अपना प्राथमिक उपचार केंद्र खोल सकेगा। ठीक है दोस्तों, ये कोर्स 2020-21 में स्टार्ट हुआ था, जिसमें MP ऑनलाइन के माध्यम से पहले रजिस्ट्रेशन होता है, उसके बाद डेट दी जाती है, इसकी फीस कब पेड करनी है। मध्य प्रदेश में अलग अलग सेंटर है, आप किसी भी सेंटर में जाके एडमिशन ले सकते हो। उनसे फ़ोन पे, इंटरनेट पे सर्च करके आप ऑन कॉल के थ्रू सेंटर पूछ सकते हो और MP ऑनलाइन में जाकर उस सेंटर का चुनाव कर अपना एडमिशन सुनिश्चित कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, सेंटर के ज़रिए एडमिशन लेना चाहते हो, सेंटर चूज़ करने के बाद सेंटर वाले आपको इन्फॉर्म करते हैं कि आपको जो फीस है तीन किस्त में ऑनलाइन फ़ीस जमा करनी होती है। ठीक है दोस्तों, पहली किस्त जो है करीब दस हज़ार की होती है, उसके बाद दूसरी किस्त जो होती है आठ हज़ार की होती है, उसके बाद तीसरी किस्त जो होती है दस से बारह हज़ार के बीच में रहती है, जिसे सिर्फ और सिर्फ MP ऑनलाइन विश्वविद्यालय की जो वेबसाइट है MP ऑनलाइन द्वारा ही एक्सेप्ट किया जाता है। यह किस्त भरने के बीच में दो से तीन महीनों का गैप होता है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपको इन्फॉर्म किया जाएगा कि आप अपना एग्ज़ाम फॉर्म भर दीजिए, जिसे आपको MP ऑनलाइन के माध्यम से परीक्षा फॉर्म भरना होता है, जिसकी फ़ीस अलग से तीन हज़ार के लगभग लगती है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आपको ये काम पूरा क्या है ऑनलाइन ही करना है, ऑनलाइन ही अपनी फ़ीस पेड करना है, रजिस्ट्रेशन भी ऑनलाइन सुनिश्चित कराना है रजिस्ट्रेशन सेंटर में। तो ये सब ऑनलाइन होता है, आपको किसी भी प्रकार से किसी को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको ऑनलाइन फ़ीस पेड करनी है। इससे क्या होगा दोस्तों, आपको रसीद मिलेगी प्रॉपर तरीके से। जैसे ही आप सेंटर पर एडमिशन लोगे, सेंटर के द्वारा या तो ऑनलाइन स्टडी करवाई जाएगी या फिर आपको सेंटर द्वारा फ़ी फ्री बुक दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, मतलब कि आपको स्टडी करने के लिए सेंटर नहीं जाना होगा, आप ऑनलाइन या फिर बुक्स के ज़रिए पढ़ाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, सेंटर के द्वारा आपको बीच-बीच में जो भी अपडेट होता है उसकी जानकारी आपको समय-समय पर दी जाएगी। अब बात करते हैं दोस्तों इसमें एग्ज़ाम पैटर्न क्या होता है, एग्ज़ाम के पैटर्न की। तो दोस्तों यूनिवर्सिटी द्वारा प्रैक्टिकल भी लिया जाता है, मतलब कि आपको सेंटर के द्वारा आपने जो सेंटर लिया है, आपने जो सेंटर चूज़ किया है, उसके आधार पर आपको प्रैक्टिकल के पेपर दिए जाएंगे, जिसे डाउनलोड कर प्रिंट निकाल कर उन्हें घर पर लिख कर उन्हें सेंटर के एड्रेस पर पोस्ट करना होता है। ठीक है दोस्तों, आपने जिस प्रकार का भी कोर्स लिया है, जो भी कोर्स लिया है, उसके तीन प्रैक्टिकल होंगे। तीन प्रैक्टिकल उनको लिखना है आपको पेज में और उनको सेंटर पर कुरियर कर देना है, जिससे उनको मिल जाता है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद यूनिवर्सिटी के द्वारा ऑनलाइन एग्ज़ाम लिया जाएगा, आपको आईडी पासवर्ड दिया जाएगा, जिसमें तीन घंटे का एग्ज़ाम होता है, जिसे आप अपने घर पर मोबाइल या लैपटॉप या कंप्यूटर में दे सकते हो। ठीक है दोस्तों, सारे प्रश्न जो होते हैं ऑप्शन वाले होते हैं। इस प्रकार आपके सब्जेक्ट के आधार पर आपको एग्ज़ाम, आपका एग्ज़ाम लिया जाता है। ठीक है दोस्तों, एग्ज़ाम के बाद सेंटर पर आपकी मार्कशीट आएगी, जहां से आप कलेक्ट कर सकते हो या फिर सेंटर से बोलकर पोस्ट करवा सकते हो। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपको डिप्लोमा मिलेगा। आप इस प्रकार पूरी प्रक्रिया करके आप इन कोर्स को कर सकते हो, जिससे कि आप अपना खुद का प्राथमिक चिकित्सा उपचार केंद्र खोलकर प्रैक्टिस कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, यदि आपकी क्लिनिक पर कोई अधिकारी आता है तो आपको अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को दिखाना है और आपको ध्यान रखना है कि आप सलाइन बॉटल और इंजेक्शन का यूज़ कतई ना करें। इंजेक्शन किसी भी पेशेंट को नहीं लगा सकते हैं इन कोर्स को करने के बाद। क्यों? क्योंकि दोस्तों यह कोर्स जो है सिर्फ प्राइमरी ट्रीटमेंट के लिए है, मतलब कि आप पेशेंट की कंडीशन को देखते हुए उनका सिर्फ प्राइमरी ट्रीटमेंट मतलब फर्स्ट एड ट्रीटमेंट दे सकते हो। ठीक है दोस्तों। दोस्तों जो 2020-21 में पहला बैच स्टार्ट हुआ था उसकी मार्कशीट आ चुकी है और उन्हें सेंटर के द्वारा मार्कशीट जो है दे दी गई है। ठीक है दोस्तों, अगले वीडियो में बात करेंगे दोस्तों फर्स्ट एड कोर्स की जो मार्कशीट है उसके बारे में अलग से मैं एक वीडियो बनाऊंगा, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। उसका नोटिफिकेशन पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। कोरोना काल में मध्य प्रदेश शासन के द्वारा दोस्तों अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी विश्वविद्यालय भोपाल द्वारा कोर्स प्रारंभ किया गया है, जिसे 2020 और 21 में उस समय स्टार्ट किया गया था इस कोर्स को। उस समय क्या था दोस्तों, कोरोना अपनी चरम सीमा में था। लॉकडाउन में पूरे देश ने देखा है, मतलब लॉकडाउन पूरे देश ने देखा है। उस समय सभी ने कुछ ना कुछ उस दौरान खोया था। उस समय डॉक्टर की डिमांड बहुत ज़्यादा थी। लोग बड़े शहर बड़ा अस्पताल ना जाते हुए गांव में जो सम्मानीय डॉक्टर होते थे, जो या तो घूम घूम कर घरों, घर जाकर लोगों का इलाज किया करते थे। उनको लोग और अन्य जो बड़े डॉक्टर हैं और अधिकारी हैं, उन्हें झोला छाप डॉक्टर कहकर उनका अपमान उड़ाते थे। ठीक है दोस्तों, और उन्हें गलत साबित करते थे। लेकिन कोरोना में उन्हीं गाँव के छोटे-छोटे जो डॉक्टर्स हैं, कोरोना में पेशेंट की खूब सेवा की और उनको गाँव में ही भरपूर ट्रीटमेंट प्रदान किया और लोगों की जान बचाई। यदि उस समय देश भर के जो सम्मानीय डॉक्टर नहीं होते और इलाज नहीं करते तो ये मानकर चलिए दोस्तों कि कोरोना से जितनी मौतें हुई है उससे कई अधिक गुना मौतें होती। ठीक है दोस्तों, गांव के डॉक्टर ने उस समय लोगों की सबसे ज़्यादा जान बचाई। उस समय गवर्नमेंट के द्वारा डॉक्टर्स के लिए एक कोर्स को लाया गया। तो दोस्तों ये वही कोर्स है, first aid course है। तो उन्हें क्या है, हीन भावना से देखा जाता है, बड़े डॉक्टर और अधिकारियों द्वारा उनको झोला छाप डॉक्टर कहकर सम्मानित किया जाता है। तो ये इससे क्या होगा, झोला छाप इनको अब नहीं बोला जाएगा। क्यों? क्योंकि दोस्तों वो भी एक सम्मानीय डॉक्टर है, उन्होंने भी अपनी अहम भूमिका निभाई उस समय। और देश में अभी नई नई कहना चाहिए कि बीमारियां उत्पन्न हो रही है, तो ये इस सब महामारी को संभाले हुए हैं जो गांव के डॉक्टर्स होते हैं, तो उनके लिए ये वैलिड कोर्स है दोस्तों। इस कोर्स को करने के बाद उन्हें कोई झोला छाप नहीं कहेगा। ठीक है दोस्तों, आप फार्मासिस्ट हो, आप डॉक्टर्स हो, आप जीएनएम हो, एएनएम, जो भी कोर्स कर रहे हो आपने, यदि इस कोर्स को करने के बाद, डिप्लोमा कोर्स करने के बाद आप अपना खुद का प्राइमरी सेंटर खोल सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो ये वैलिड कोर्स है दोस्तों, आप चाहे तो इसे सर्च कर सकते हो। फर्स्ट एड जिन्हें जिसे कहा जाता है, दिल्ली जो है इसका मेन सेंटर है और यूनिवर्सिटी भोपाल में है और अलग-अलग राज्य में भी इसकी यूनिवर्सिटी है, आप सर्च कर सकते हो। तो दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी, मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो दोस्तों प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। ठीक है दोस्तों, और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, ताकि आने वाले समय में मैं इस प्रकार के वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो। Thank you दोस्तों।